न सूजी, न बेसन, ना ही कोई आटा, फिर भी इतना टेस्टी नाश्ता बनेगा कि हर कोई चाहेगा इसे रोज बना ले, क्योंकि कम मेहनत में पूरे परिवार के लिए बनेगा भरपेट नाश्ता। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी अगर थोड़ी भी अच्छी लगे तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। किसी कढ़ाई या पैन को हम गैस पे चढ़ा लेंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल के गर्म होते ही डालेंगे आधा चम्मच जीरा और जीरा के क्रैकल होते ही इसमें हम डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्चों को। अगर आप लहसुन का फ्लेवर पसंद करते हैं तो इस स्टेज पर तीन से चार कलियाँ लहसुन बारीक कट करके डाल सकते हैं। साथ ही डालेंगे एक छोटा कटा हुआ प्याज और यहाँ प्याज को हम हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने तक भूनेंगे। साथ में ही हम डालेंगे वन फोर्थ कप ग्रेटेड गाजर को। गाजर को भी यहाँ हल्का सा मिक्स देने के बाद अब इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच फ्रोजन मटर। आप चाहे तो मटर की जगह स्वीट कॉर्न का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मटर को यहाँ हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक, साथ में ही डालेंगे कटी हुई धनिया पत्ती को। सभी चीजों को एक बहुत ही अच्छा सा मिक्स देंगे। यहाँ हमें किसी और मसाले का इस्तेमाल नहीं करना है और सब्जियों को यहाँ सिर्फ हम फिफ्टी परसेंट तक ही कुक करेंगे। तो चलिए फटाफट से सब्जियाँ भी रेडी हो गई है। अब हम हमारी दूसरी तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने आधा कटोरी चावल को एक घंटे भिगो कर रखा था। भीगने के बाद ये एक कटोरी हो गए हैं। अगर ये नाश्ता आप सुबह बनाना चाहते हैं तो आप रात भर चावलों को भिगो कर भी रख सकते हैं। चलिए तो भीगे चावलों को अब हम डालेंगे मिक्सी जार में। साथ में ही एक मीडियम साइज के उबले आलू को छोटे टुकड़ों में कट करके डाल देंगे। साथ में ही डालेंगे वन फोर्थ कप पानी और इसे हम अच्छी तरीके से ग्राइंड करके ले लेंगे। अगर आपको ग्राइंड करने में दिक्कत आए तो एक से दो बड़े चम्मच पानी भी आप डाल सकते हैं, लेकिन इसे बहुत ज़्यादा पतला आप ना करें। चलिए तो इस चावल और आलू के पेस्ट को हम ट्रांसफ़र कर देंगे एक बाउल में। साथ में ही डालेंगे कुछ कटे हुए कड़ी पत्तों को। साथ ही डालेंगे एक चम्मच बारीक कटा प्याज और बैटर में खटाई के लिए एक से डेढ़ चम्मच ही बारीक कटे टमाटर को डाल देंगे। साथ ही डालें टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। मसालों में हम डालेंगे चटपटे फ्लेवर के लिए एक बड़ा चम्मच चाट मसाला। साथ ही डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, आधा ही चम्मच हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। सभी चीज़ों को बैटर में हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम चिली फ्लेक्स या लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं करेंगे और ना ही हम इनो या सोडे का इस्तेमाल करेंगे। फिर भी नाश्ता हमारा बहुत ही ज़्यादा फूला फूला और सॉफ्ट सा बनेगा। और आप बैटर की कंसिस्टेंसी भी देख ही सकते हैं। बैटर हमारा बस इसी तरीके का होना चाहिए, ना तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो और ना ही पतला। चलिए तो यहाँ बैटर भी हमारा एकदम रेडी है। अब हम क्या करेंगे कि मीडियम साइज के किसी पैन को गैस पे चढ़ा देंगे और आप चाहें तो ये नाश्ता कढ़ाई या बड़े पैन में भी बना सकते हैं। चलिए तो इस पैन में हम डाल देंगे दो चम्मच तेल और इस तेल को ना पूरे ही पैन में अच्छी तरीके से फैला देंगे। अब इस अब इस तेल के गर्म होते ही हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, साथ में ही डालेंगे थोड़ी सी राई और आधा चम्मच के लगभग इसमें तिल भी अच्छी तरीके से फैला देंगे। तिल का क्रंच नाश्ते में बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं।
और इनके क्रैकल होते ही यहाँ पर हम लगभग दो से तीन चम्मच बैटर को डाल देंगे और बैटर को ना बहुत ही अच्छी तरीके से स्प्रेड कर देंगे। और ये देखिए, यहाँ पर बैटर को डाले अभी बस कुछ ही सेकंड हुआ है, बैटर नीचे से हमारा हल्का सा सिक गया है। तो हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर सब्जियों की जो हमने स्टफिंग बना रखी है उसे अच्छे से फैला देंगे। और यहाँ सब्जियों की स्टफिंग आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने ढेर सारी सब्जियों की स्टफिंग को इसके ऊपर फैला दिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर फिर से बैटर डाल देंगे और सब्जियों को पूरी तरीके से कवर कर देंगे। चलिए तो यहाँ पर स्टफिंग को भी अच्छी तरीके से कवर कर दिया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इस नाश्ते को कवर कर देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर दो से ढाई मिनट सिकने देंगे या तब तक कि जब तक इस पर हल्का सा गोल्डन ब्राउन सा कलर ना आ जाए। चलिए तो लिड को हमने यहाँ पर हटा लिया है और इसके ऊपर हम एक से डेढ़ चम्मच तेल डाल देंगे, जिससे कि नाश्ता जब हमारा दूसरी तरफ़ से सिके तो वो रूखा रूखा सा ना लगे। नाश्ते को टर्न कर दिया है और ये देखिए नाश्ते पर बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब इसे हम दबाते हुए अच्छी तरीके से दो मिनट तक सेक लेंगे। यकीन मानिए कि क्या इडली और क्या डोसा दोनों ही इसके आगे फीके लगेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटा बनता है। सुबह का नाश्ता हो या बच्चों को टिफ़िन में कुछ देना है, जब भी कुछ समझ में ना आए ना तो इस नाश्ते को ज़रूर बनाइए। तो ये देखिए, दूसरे साइड में नाश्ता हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से सिक चुका है। चलिए तो फटाफट से नाश्ते को कट कर लेते हैं, जिससे कि इसे खाने में सुविधा रहेगी। तो ये देखिए, नाश्ता हमारा पूरी तरीके से अंदर से भी पका हुआ है, ये कहीं से भी कच्चा नहीं रहता। सब्जियों से भरपूर कम तेल मसालों का एकदम हेल्दी टेस्टी नाश्ता है। मेरे घर में तो इसे दोबारा बनाने की डिमांड होने लगी। नाश्ते को आप हरी चटनी या टमाटो सॉस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी अगर थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो कर दीजिएगा इसे एक छोटा सा लाइक। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।